Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं in short new vacancy, new jobs in Jammu and Kashmir जो आउट हुई हैं, कौन-कौन इनके लिए अप्लाई कर सकता है और कौन सी वैकेंसी आउट हुई हैं। बहुत ही शानदार और बढ़िया वैकेंसी जो आउट हुई हैं, सभी एस्पिरेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वैकेंसी रहने वाली है, जिसमें एमटीएस, जूनियर असिस्टेंट, ठीक है, इन सब की वैकेंसी जो आउट हुई हैं, आप सब इनमें अप्लाई कर सकते हो। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Jobs, education and exam update सारे टाइम टू टाइम आपको मिलते रहेंगे। अब चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। तो let's start this important video part. आगे बढ़ते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन में। तो जे आ जाएगा आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें, डेट ऑफ नोटिफिकेशन 22 को जहां पर रिलीज़ की गई थी और लास्ट डेट इसकी 19 जन तक आप अपने इस फॉर्म को फिल को कर सकते हो, जिसमें आप देख सकते हो आपके एमटीएस, उसके बाद canteen attendant, tax assistant, stenographer, inspector, ये आपकी पोस्ट रहने वाली है। इन सभी के लिए जो आप अप्लाई है इधर कर सकते हो, ठीक है। कितनी सैलरी है, कितनी पोस्ट है, सब कुछ आपका जहाँ पे बात करेंगे और जो आपका सिलेक्शन है वो जहाँ पे आपका मेरिट के बेस पे होने वाला है। तो जहाँ पे हम बात करने वाले हैं जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में न्यू वैकेंसी आउट हुई है, जिसमें इनकम टैक्स इंस्पेक्टर, स्टेनोग्राफर, उसके बाद टैक्स असिस्टेंट लेवल 4 की, MTS 137, canteen attendant की 3, टोटल 291 वैकेंसीज आपकी हो जाएंगी, ठीक है। तो इसके लिए कैंडिडेट जो भी field inspector, steno, tax assistant, MTS, canteen attendant के लिए एक ही एप्लीकेशन जो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपके लिए जो भी आपके लिए काफ़ी बढ़िया ये वैकेंसी है। एज लिमिट आपकी 18 से 30 और 18 से 25 रखी गई है एमटीएस के लिए, टैक्स असिस्टेंट और स्टेनो के लिए 27, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के लिए 30 इयर्स आपकी रखी गई है। यानी कि अगर आपने कंटीन अटेंडेंट और एमटीएस के लिए 10th और टैक्स असिस्टेंट के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, डिग्री होनी चाहिए, स्टेनोग्राफर के लिए 12th, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के लिए आपके पास डिग्री होनी चाहिए, यानी कि ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए। इसके लिए आप income tax Mumbai dot G O V dot in पर जाके जो अप्लाई कर सकते हो। आपके लिए काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है। 200 रुपया इसकी जो फीस है वो रहने वाली है, ठीक है। और वैकेंसी भी जो आई हुई है उनके रिगार्डिंग भी जहां पे बात करें तो जे आ जाएगी आपकी नेक्स्ट वैकेंसी की भी जहां पे बात करें सीनियर कंसल्टेंट की, जहां पे 4 वैकेंसीज हो जाएंगी। उसके बाद कंसल्टेंट ग्रेड 2 की 4 वैकेंसी, उसके बाद नेक्स्ट कंसल्टेंट ग्रेड 1 की 1 वैकेंसी, यंग प्रोफेशनल की 16 वैकेंसी हो जाएंगी, प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर की 15 वैकेंसी, उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा सिस्टम एनालिस्ट की 5 वैकेंसीज, उसके बाद प्रोजेक्ट कंसल्टेंट की 100 वैकेंसीज आपकी हो जाएंगी। इन सभी के लिए आपके पास ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए, आप इनके लिए अप्लाई जो कर सकते हो। जहाँ पे जो आपका फॉर्म है, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, इस फॉर्म को फिलअप आपने करना है और इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपके जो भी इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे आप अप्लाई कर रहे हो, हर स्टेट वाइज है, हर Jammu एंड कश्मीर में Jammu और श्रीनगर दोनों आ जाएंगे।
यानी कि N S T I Jammu और I T I Srinagar. तो इन सब में आपने जो अपने डॉक्यूमेंट्स है वो अपने सबमिट करने हैं इधर अप्लाई करते समय, ठीक है। तो 9 जनवरी तक आप इधर अपने जो अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेशन जो ऑफलाइन मोड में कंप्लीट होगी, इसके लिए आप सेक्टर 62 जो इंस्टीट्यूशनल एरिया है नोएडा में, तो वहाँ पे आपने जो सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ है टेस्टिमोनियल करके date of birth, qualification, experience जो 5 बजे से पहले 9-1 तक आपने वो जहाँ पे सबमिट है वो करवाना है, ठीक है। तो ये आपके लिए कुछ न्यू वैकेंसीज को लेके जो कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट था आपके लिए काफ़ी बढ़िया वैकेंसीज ये आउट हुई हैं। इनके रिगार्डिंग कुछ भी डाउट्स हो, चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। कुछ भी डाउट्स हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही।